नमस्कार मैं हूं डॉक्टर आजेवांबी जैसा कि आप जानते हैं आज कल हमने केतु की एक नई सीरीज प्रारम की हुई है और उसी के अंतरगत आज का जो हमारा एपिसोड है वो है केतु का अध्यात्म और राशी है व्रश केतु कैसे इस नक्षत्र में इस राशी के व्यक्तियों को प्रभावित करता है इस पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे उससे पहले केतु को समयना बहत आवश्यक है केतु सबसे ज्यादा मिस्टीरियस प्लैनेट है राहू से भी ज्यादा राहू तो दिखता है राहू का प्रभाव दिखता है केतु का प्रभाव बह होता है जबकि राहु इसपस्ट होता है सामने होता है तो जो सूक्ष में होता है तो बड़ा गहरा होता है उसकी चोर बड़ी गहरी होती है अगर वो पॉजिटिव हो जाये तो कमाल करता है तो मुक्ति प्रदान करता है, इसलिए हम केत्व को आध्यात्मिक रह कहते हैं, गलत हो जाए, उल्टा हो जाए, तो को अलग है, तो हम इसकी जो खूबियां हैं, उनकी हम बात करना चाहते हैं, और इनको अनलाइज करना बहुत इंपोर्टेंट होता है, किसी बात को जैसा का आप ऐसा बोल देना, सुनी-सुनाई बात को बोल देना, लेखी-लिखाई बात को बोल देना, इसमें कोई बहुत ज़्यादा दिमाग की जरूरत नहीं है, लेकिन जब आप किसी चीज की व्याक्षा करते हैं, उसको समझते हैं, उसको मनन करते हैं, तो मेरा ऐसा मनना है, कि सामने वाले को भी उतना ही आनन्द आता है जितना कहने वाले को तो हम केतु की एक नई व्याख्या करने जा रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि ये आपको भी उतनी ही पसंद आएगी जितनी हमें बोलते वक्त या लिखते वक्त ये समझ में आएगी केतु के सबसे पहले एपिसोड में हमने कहा था कि जो प्रमुख चार इंद्रियां हैं जिसमें आँख है, नाख है, जिव्वा है या मोह हैं और कान हैं यह इंद्रियां नहीं हैं। केतु के पास मात्र एक इंद्री है जिसको हम संबिक कह सकते हैं या और गहरे में। केतु के पास मात्र एक इंद्री है वो है इस पर्ष। उसके पास बाकि कोई इंद्री नहीं है जो हमको बाहरी जगत की ख़बर देती है। इसका मतलब यह हुआ कि अगर केतु के पास आँख नहीं है तो देख नहीं सकता, अगर मुह नहीं है तो स्वाद भी नहीं हो सकता, नाक नहीं है तो घ्रान की समस्या होगे, सोने की समस्या होगे, और कान नहीं है तो श्रवन नहीं हो सकता, तो यह जो एपरेंट, एपरेटर किसी भी व्यक्ति के पास होते हैं हम सब के पास होते हैं उनसे हम जीवन के कई रूपों का आनंद लेते हैं ये केतु के पास नहीं है केतु के पास मात्र एक इंद्री है वो है इसपर्ष इसपर्ष सदेव आंतरिक होता है जिनेंद्रियों की मैंने बात की वो वहरगामी है और इसपर्ष जो है आंतरिक है जब भी आप अपने प्रेमी या प्रेमिका का पती-पत्नी के हाथ का इसपर्ष करते हैं तो वो जो आपको आनंद की या सुख की अन्भूती होती है वो आपको आपके हाथ की कारण होती है जबकि मैसूस ऐसा होता है कि दूसरे व्यक्ति को जब हमने छुआ है तो उससे हमको इसपंदन हो रहा है उससे हमको एक ख़बर मिल रही है जबकि आप जानते हैं कि आपके ये जो मेमडरी है यह आपके ब्रेन को ट्रांसपर हो जाती है तो ऐसा महसूस होता है कि जैसे हमने जब दूसरे वेक्ति को छुआ है और उससे हमको आनन्द आ रहा है जबकि वास्तम में यह आनन्द आपका है अगर आप अपने को गहरे में अंदर चलने जाएं तो फिर ये बात आध्यात्मिक हो जाते हैं केत्व का जो इसपर्ष है वो इन चार इंदरियों के अभाव में बहुत गहरा और इस्थाई हो जाता है वैसे भी जब हम नोटिस करते हैं तो जितने भी ग्रह हैं उन सब का चरत्र चत्रन के इलावा उनकी जन्म की कहानियां हैं उनकी अपने अभूशन हैं उनकी वहन हैं और वो किस तरीके से कारे करते हैं कहां रहते हैं और अस्त्र हैं शस्त्र हैं हर किसी के अपने अपने हाथ हैं किसी के दो हाथ हैं किसी के चार हाथ हैं तो उन हाथों में हर हाथ का एक कोई प्रियोग है, उसका कोई सौपान है, उससे हम उस व्यक्ति को या उस ग्रह को जानते हैं. तो किसी ग्रह को जानने के लिए इन सारी चीजों की वड़ी आवश्यक्ता है, जब हम एक ग्रह को संपून उसका अवलोकन करते हैं, व्याख्या करते हैं, उसका एनलाइसिस करते हैं, तो हमको उस ग्रह के बारे में उसके जो भीतरी और बाहरी गुण हैं, उन सब का ठीक से आइडिया लग जाता है, प्रते ग्रह के अपने गोन और अबगोन भी हैं, उनकी विव्याख्या शास्त्रों में की गई है, जब हम किसी ग्रह को ठीक से जान जाते हैं, तब ये पता लगाना मुश्किल नहीं होता है, कि अमुक राशी में, अमुक नक्षत्र में, अमुक ये ग्रह किस तरह का फल देने वाला है, और इसके विना अगर हम ऐसे ही बोल दें, तब फिर वो बात नहीं आती, वो सटिकता नहीं आती, के तू इंट्यूशन या अन्तेचेतना देने वाला सबसे प्रबल या स्ट्रॉंग ग्रह है, के तू जितना कुंडली में बलवान ह होगा, व्यक्ति को उतना ही इसपस्ट इंट्यूशन होगा, और जब भी कोई ऐसा इंट्यूशन होता है, तो उसकी बाडी में, शरीर में एक अलग परकार का इसपंदन होता है, वाइबरेशन होता है, कभी खिचाव होता है, कभी किलियर मेसेज आता है, तो बहुत सारे प उसका कारण नहीं है, जब ना कोई हवा चल रही है, ना कोई तूफान आ रहा है, उसे लग रहा है कि something different is happening in my body. कई बार ऐसा व्यक्ति ध्यान नहीं देता, उसे पता नहीं लगता कि क्या हो रहा है मेरी body में, लेकिन उसे इस पस संकेत आते हैं भावी घटनाओं के या भवश्च में होने वाली घटनाओं के, जब उसके सामने वो घटनाएं घटने लगती हैं, तो उसे याद आता है कि अ ऐसा व्यक्ति अपने अंते करन में जाना शुरू कर देता है, थोड़ा ध्यान भी कर लेता है, थोड़ी understanding बढ़ाता है, तो फिर उसको उसके जो intuitive wisdom है, वो काफी active हो जाती है, और फिर उसको कई तरीके से, कई indications मिलते हैं, कभी दीवार बे कुछ लिखा हुआ मिल जाएगा कभी कोई व्यक्ति आ रहा है, उसके आने से कोई उसने कुछ बोला नहीं, अलग तरे की उसको आंतरिक सूचना मिलती है, तो intuitive level पे उसका अलग तरे की information कह सकने प्राप्त होती है, फिर वो समझ जाता है कि भावी घठना है कैसी होने वाली है, मैं जीवन में ऐसे कई व्यक् लिखते ही आपका अथीत, आपका वरतमान, आपका भविष्य चुठकी बजाते ही बताते हैं, तो ऐसे व्यक्ति हाईली intuitive होते हैं, और उनको अपने बारे में तो शायद कम मालूम हो, लेकि सामने वाले के बारे में पूरा मालूम हो जाता है, अगर हम केतु को और गहरे मे समहिना चाहें, तो हमें इस पर्ष को, टच को बहुत चेतनिता के साथ समहिना पड़ेगा, प्रतेक बच्चा जब अपनी मा की गोद में होता है, शुरू में, तो उसका जो एक टच है, वो पूरी जिंदगी मिस करता है, और अगर हम ठीक से बोलें, तो वो उसके व्यक्ति का आधार भी वही है, कि मा से उसे कितना सुख मिला, कितना सुख उसे नहीं मिला, वो बीमार रहा या नहीं रहा, वो उसके जीवन में परिलक्षित होता रहता है, तो एक टच है, जो कई जगा उसको रिफलेक्ट होता है, उसके व्यक्ति के संबंदों में भी होता है, तो यह तच्छ का बड़ा गहरा महत्व है वर्तमान आधुनिक डिजिटल वर्ड में हम भाव सारे काम ओन-लाइन कर लेते हैं ओन-लाइन आप अपने मित्र से परिजनों से मिल सकते हैं बात कर सकते हैं बात भी करते हैं सामने वाले के सारे हाव हाव दिखते हैं हसरा है तुखी है कितना खुश है कितना खुश नहीं है सब दिख रहा है सब हो रहा है लेकिन बिना इस पर्ष के एक कमी सी महसूस भी होती है तो इस पर्ष जो है वो सबसे गहरा है। भागवान करश्न भी कहते हैं कि जो पिता का पुत्र के साथ आलिंगन है वो सबसे स्रिस्ट है वहाँ पर भौतिक सुख भी है और आध्यात्मी सुख भी है। दोनों प्रकार के सुखों का वहाँ पर मेल होता है। और वैसे भी जब एक भाई दूसरे भाई का आलिंगन करता है तो एक परम सुख की अन्भूति वहाँ देखने को मिलती है। जब आप अपने मित्र के साथ चपी बाते हैं तो वो जादू की जप्षी हो जाते है। जब भी हम दूसरे व्यक्ति के साथ आलिंगन करते हैं, मित्र हो बच्चा हो दोस्त हो तो वो जो इस्पंदन होता है उसकी जो गहराई है उसका जो सुख है उसको व्यक्त नहीं किया जा सकता है। उसे महसूस किया जा सकता है। तो केतू के पास वो आठ है कि वो चीजों को समझ के, छू के या उसको इस्पंदन होते ही रहते हैं चूकि वाइबरेशन से उसका कनेक्ट है, स्पेस से उसका कनेक्ट है, तो वो जो स्पेस में होने वाला है, जो अंतरिक्ष में होने वाला है, जो आकाश में होने वाला है उसकी खबर उसे इस तरह से मिल जाती है जैसे हमने इस परस से विभिन तरह से आपको समझाने का प्रयास किया यहाँ पर हमारे पास एक डॉक्टर लेजी डॉक्टर की कुंडली है और कुंडली आपके सामने है और यहाँ पर कृतिका नक्षत्र में केतु विद्वान है क्रतिका जो नक्षत्र है सूर्ष का नक्षत्र है और सुर्ज के नक्षत्र में केतु का जो तेज है जो नेगेटिव है बहुत अथ्तर ये काफी एक्टिव हो जाता है इनकी गुल्ली है करकलगनी गुल्ली है और पंचम में राहू है छटे में चंद्रमा है नवम में गुरू है मंगल है एकादस में बुद्ध है चंद्रमा है और केतु है और द्वादस में शुक्र है शनी है तो यहाँ पर जो हम देखते हैं केतु जो है कृतिका के नक्षत्र में है और कृतिका यहाँ पर हलांकि लाब के घर में है यह डॉक्टर हैं, अच्छी हैं, सफल हैं, लेकिन इनकी व्यक्तिकत लाई बहुत कर डिस्टरब है, शादी बहुत लेट हुई, और शादी में भी उतना सुख नहीं है, फिर संतान बैदा भी नहीं हुई, उसकी लिए भी संतान गोद लेना पड़ी, और घर में भी बहुत पर अगर उसे सपोर्ट नहीं है, सूर के साथ है, तो अच्छा नहीं है, बुद्या ठीक ठाक है, तो व्यवस्ता हो रही है, राहू पंचम में वो भी अच्छा नहीं है, तो इन सब के चलते, जीवन में बहुत जादा, जितनी उम्मीरे थी, महत्वा कांक्षा हैं तो बहुत थी, महत्वा कांक्षा हैं पूरी नहीं होती, लेकिन हाँ सफल डॉक्टर हैं, आप शाध्य सुदा भी है ही, बच्चा भी है ही, लेकिन उस सब में एक connectivity ठीक से नहीं है, वेवस्ता चल रही है, जीवन चल रहा है, तो अगर केतु कृत्वा के नक्षत्र में हो, और उसे प्रापर सपोर्ट नहीं हो, कहने को गुरु बहुत अच्छा है कुणली में, लेकिन नमाज में नीच का है, तो कुणली में वो दम नहीं आती, और यहां पर केतु के प्रभाव से, जो कुछ होने को था, वो समय पर नह जिन्दगी चल रही है लेकिन कोई ग्रेट जिन्दगी नहीं कह सकते हैं मेरे पास दूसरी कुनली है कजोल देवगन की ये इनकी मा तनुजा है और नूतन की ये मीज थी पूरा परिवार ही जिस परिवार में ये पैदा हुई वो सारा फिल्मी परिवार है इनकी फादर भी दिरेक्टर थे प्रेडूसर थे तो ये एक उस परिवार से पैदा होती है जहां पर फिल्में इनकी विक्विन ग्रेंड मदर समर्थ वो भी फिल्मों में थी जो नूतन की मा है तो कहने का मतलब ये है कि यहां एक आप उस माहौल में पैदा होते हैं तो आप कुनली देख कुम लगन में गुरू है चंद्र है चतुरत में केतू है रोहिनी के नक्षत्र में पंचम में शनी है और शुक्र है छटे में सूर्य है बुद्ध है सब्तम में मंगल है और दश्चम में राहु है तो यहां अगर हम देखें केतू के इस्तिति तो यहां केतू जो है रोहिन के नक्षत्र में रोहनी नक्षत्र अपने आप में बहुत ही अच्छा नक्षत्र भगवान करश्न रोहनी नक्षत्र में पेदा हुए थे लेकिन वहां पर चंद्रमा रोहनी नक्षत्र में था और केतु जो है वो आध्यात में ग्रह है और जब वो इस नक्षत्र में आता है तो वहां पर बहुत शशक्त हो जाता है इसलिए मैंने बोला जो इनका परिवार है चौथा घर के चौथे घर में तो परिवार बहुत शशक्त है हर तरह संपन है उसके बाद ये फिल्मों में आई इनकी पहली फिल्म तो नहीं चली लेकिन बाजीगर से ये ऐसी हिट होई और फिर इनकी शारुक खान के साथ जो चूड़ी थी वह बहुत ही सफल जोड़ी बनी इनकी जो 1996 के आसपास फिल्म आई थी थिल्वाले दुल्हनिया ले जाएंगे वह अभी तक बंबई में माराठा मंदिर में चल रही है शायद और भी कहीं चल रही है और उसने इतना बनाएंगे जिसमें कोई कोई लिमिट नहीं है और इनको साथ बार तो आई थिंक भहसा रेवार्ड मिलें उसमें फिल्म फे रेवार्ड भी है जी के रेवार्ड भी हैं और इनको पदम शिरी भी मिला हुआ है तो हर तारीके से ही सफल है और एक जमाना ऐसा था कि सबसे एक्ट्रेस थी और जिस ये फिल्म में होती थी वो फिल्म अपने आप में एक गैरेंटी हो जाती थी उसके बाद इन्होंने अजे दिगबंट से शारी की इनके दो बच्चे हैं और सुख के साथ रह रहे हैं कि कुल्ली में अगर केतू अच्छा हो तो बहुत सारी गैरेंटी कर देता है हाला कि पूरी कुंडली ही अपने आप में सशक्त है कुंडली को देखके कोई दिक्कत नहीं है लेकिन जैसा कि हम कोशिश करते हैं अगर राहू या केतू का कुंडली में अच्छा इस्थान हो और उनका नक्षत्र भी बढ़िया हो तो फिर कुंडली में व्यक् विशित्र कुंडली है और बहुती सफल व्यक्टी कुंडली है अगली हमारे पास एक और कुंडली है जिसकी हम बात करते हैं ये शमी नारंग है और इनका शमी नारंग को आप शायद जानते होंगे लेकिन पुराएं लोग तो खुब जानते होंगे ये दूर दर्शन पे नीज पढ़ा करते थे और एक जमाना था कि इनका बड़ा जल्वा था आज भी जितने भी मेट्रोज हैं उसमें जो हिंदी में मैसेज आते हैं कि ये स्टेशन आगया उतर जाए ये स्टेशन आने वाला है आप इस स्टेशन पर खड़े हुए हैं चाहिए आप दिल्ली की हो बैंगलार की में हो जैपूर की में हो चिन्नाई की में हो पता नहीं कहां कहां साथ आठ जागे ये इनके सारे मेसेज आते हैं आजकल ये वाइस ओवर कर रहे हैं और ट्रेनिंग भी करते हैं तो इनकी कुणली से बात करते हैं कुणली यहां पर है स्कॉर्पी लगन की है उसमें शनी है, सूर्य है, बुद्ध है, राहु है, द्योती में शुक्र है, पंचम में चंद्रमा है, सब्तम में केतु है, मुम्रक्ष्रा के नक्षत्र में, लगन भी, जो मुरक्ष्रा का स्वामी है, वो होता है मंगल, और इनका जो लगन है, वो बृष्षिक है, यानि उस तो केतु हैं अपने मित्र के नक्षत्र में हैं हम बोलते हैं कि कुजा वत केतु कुजा बोलते हैं मंगल को कुजा वत केतु तो कुजा की तरह मंगल की तरह केतु होता है तो यहां पर जो केतु जो है कुंडली भी एकदम से परफेक्ट है और यहां पर यह केतु मंगल के नक्षत्र में होकर उसने इतनी इनको उचाई दी इतना इनका नाम कि कोई लिमिट ही नहीं है, आज भी हम इनकी आवाज हर जेके सुनते रहते हैं, बहुत जगे वाइस ओवर करते हैं, और कई जगे इनकी मैसे हमको देखने को मिल जाते हैं, कभी-कभी किसी फिल्म में भी इनका वाइस ओवर होता है, तो यह हम बताना चाहरे थे कि जब जानना हो, तो केतु को जानने के लिए हमको आध्यात्मिक होना पड़ेगा, बेडिटेटिव होना पड़ेगा, और बहुत शुद्ध होना पड़ेगा, जितने हम नीट अड क्लीन और अंदर से होते जाएंगे, उतना हम केतु को समझ सकते हैं, केतु से हम लाव उठा सकते केटू मुख्फित है, आध्यात्मिक द्रह है, Julius ministивает Tyre mercy and le neutralization of the kingdom of God जो लोग ऑपने आपको समझहना चाहते है, और इस जनब में प्येक्व उफलबदी प्राप्त करना चाहते है, उन्हें केतु को बहुत गहरे में समझना चाहिए और पता करना चाहिए कि उनका केतु किस राशी और किस नक्षत्र में बाकी हम तो यहां बताते रहेंगे अस्ट्रोजी की सतीक जानकारी के लिए विशु विख्यात अस्ट्रोजर अजय भामवी के यूट्यूब चानल ABC चानल को सब्सक्राइब, लाइक और शेर करें लेटेस अपडेट के लिए बेल के बटन पर जरूर क्लिक करें